Hello guys, welcome back to my channel study with anjali. आज का हमारा टॉपिक है On His Blindness. आज हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहेगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पर वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर मेरे यूट्यूब चैनल आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा दोस्तों। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। This poem is written by John Milton. ये poem John Milton के द्वारा लिखा गया है। This poem is also known as sonnet 19 and when I consider how my light is spent on his blindness. ये जो है poem sonnet-19 के नाम से जाना जाता है और when I consider how my light is spent इस नाम से भी जाना जाता है। On His Blindness is written in 1650 और ये poem 1650 में लिखा गया है। The poem On His Blindness is an autobiographical sonnet in which he expressed his feeling as a blind person. और ये एक ऑटोबायोग्राफिकल सोनेट है जो कि, अ, John Milton जी के द्वारा लिखा गया है। और वो जब उनकी आँखों का रोशनी खो गया था तभी उन्होंने अपना फीलिंग को एक्सप्रेस किया था थ्रू this poem के जरिए। और अपने जो भी फीलिंग उन्होंने महसूस किया जब वो ब्लाइंड हो चुके थे तब वो अपने शब्दों में बयां किए थे। चलिए आज हम उसी के बारे में डिस्कस करेंगे पूरी डिटेल में। The poet thinks in the beginning that he will not be able to serve God as his sight is gone. Poet जो है poem की शुरुआती लाइन में बोलते हैं कि वो एबल नहीं है, योग्य नहीं है अपने आप को सर्व करने के लिए गॉड को, क्योंकि उनका जो आंखों की रोशनी है वो खो चुका है, आई साइट खो चुका है। तो वो सोचते हैं कि अब वो काबिल नहीं है कि अपने आप को गॉड को सर्व कर सके। As the poem develops, he begins to believe that God wants to him to keep working in spite of the fact that his, आगे चलते हैं, that job caused him to lose his sight. In the end, he is assured that he is surviving God be like angels who just wait for the orders of God. और वो बोलते हैं कि वो अपने आप को योग्य नहीं मानते हैं कि वो गॉड को अपने आप को सर्व कर सके, और उनको लगता है कि गॉड ऐसे भी लोगों से काम करवाते हैं जिनकी रोशनी नहीं है आँख की, उन लोगों से भी गॉड काम करवाते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। आगे हम पोएम में डिटेल से जानेंगे, अभी हम थोड़ा सा आपको हिंट दे दिए और फिर उसके बाद हर एक स्टैंजा के ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। The poem has a number of biblical reference that depicts Milton stern belief in God. और ये जो पोएम है बाइबिकल रेफरेंस के द्वारा लिखा गया है। The poem is written in the Petrarchan rhyme scheme. और इस पोएम का जो राइम स्कीम है पेट्रार्कन स्टाइल में लिखा गया है। It is separated into one octave the first eight line and one sestet the remaining six line. और ये जो है poem octave and sestet line में लिखा गया है। जो फर्स्ट का जो शुरुआती का 8 लाइन होता है उसको हम लोग ऑक्टेव बोलते हैं, और बाकी का जो लाइन होता है बचा 6 लाइन उसको हम सस्टेप बोलते हैं। सोनेट में टोटल 14 लाइन होते हैं। पहले के जो लाइन 8 लाइन होते हैं उसको ऑक्टेव एंड बाकी का रिमेनिंग लाइन सस्टेप कहलाता है। चलिए अब हम थोड़ा सा पोएट जो है ना उनके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। Introduction about John Milton. John Milton was an English poet and intellectual. John Milton एक इंग्लिश पोएट थे, साथ में एक इंटेलेक्चुअल भी थे, मतलब बौद्धिक भी थे। His 1667 epic poem Paradise Lost, written in blank verse and including over 10 chapter, was, आगे चलते हैं, Written in a time of immense religious flux and political upheaval. इनका जो पहला जो फेमस वर्क था वो था पैराडाइज लॉस्ट, जो कि 1667 में लिखा गया था और वो एक बहुत ही बड़ा रिलीजियस फ्लक्स था और पॉलिटिकल अपहेल के बारे में भी दिखाया गया है उस poem में, उस वर्क में, sorry. He born in 1608 and die in 8 November seven 1674। इनका जो जन्म हुआ था 1608 में हुआ था और उनकी मृत्यु 8 नवंबर 1674 में हुआ था। तो ये थे उनके बारे में थोड़ा कुछ इंट्रोडक्शन। अब हम इनके कुछ फेमस वर्क के बारे में देखते हैं। His famous work Paradise Lost, on Shakespeare of True Religious Religion, the History of Britain, Lycidas, on Arriving at the Age of 23, On the Morning of Christ Nativity. ये सारे कुछ उनके फेमस वर्क थे दोस्तों, जो कि हम लोग देखें। अब हम चलते हैं आगे कि आगे क्या होता है, इस poem की कहानी और थीम आगे हम डिस्कस करेंगे। चलिए हम पहले थीम देख लेते हैं कि थीम क्या है इस poem का। Theme: faith and reliance on God, resignation and acceptance, struggle on a personal and spiritual level, redemption and loss, mortality and time, light and night. ये सारे जो थे मेन मेन थीम थे on His Blindness poem का। चलिए अब हम स्टेंजा के ऊपर बात करते हैं। First stanza, the poet start the poem with when thus he introduce his idea in the very beginning. Poem के शुरुआती लाइन में जो पोएट है अपने आप को इंट्रोड्यूस करते हैं, अपने आइडिया को इंट्रोड्यूस करते हैं। According to him, he often thinks that half of his life or sight or intelligence has been spent in surviving, serving humanity, but now he has lost his eyesight and so his other half life is dark now, and why that is challenging as well. ये जो है पोएट वो बोलते हैं कि उनका जो आई साइट है, जब उनका आधी उम्र होने से पहले ही आंखों की रोशनी उनकी चली गई, चली गई तो अब उनको लगता है कि उनका जो अब लाइफ है वो बहुत ही ज़्यादा डार्क हो चुका है और बहुत बड़ा हो चुका है, वाइड हो चुका है, तो उनको ऐसा लगता है। और ये poem कब क्या लिखा गया है? जब उनके आँख आई साइट खो चुका था। चलिए आगे देखते हैं। The one talent of writing which he had is useless now because without eyesight the can not write. और बोलते हैं जो पोएट कि मेरे पास एक बहुत ही अच्छा टैलेंट था जो कि राइटिंग का था, लेकिन वो भी अब यूजलेस हो चुका है because उनकी आईसाइट जो है वो खो चुकी है। तो बिना अपनी आंखों की रोशनी की मदद से वो कैसे लिख सकते हैं? जब हम कुछ भी लिखते हैं तब हमारे पास आँख होता है, उसके जरिए हम लोग देख देख कर लिख लेते हैं। लेकिन John Milton का तो आंखों की रोशनी खो चुकी है ना आधी उम्र होने से पहले ही, तब वो बोलते हैं कि जो उनका एक टैलेंट था वो भी अनविजिबल हो चुका है। Thus it is just a lot from God that has been bestowed on him. The poet lament over the loss of his eyesight. जो पोएट हैं वो बोलते हैं कि जो लॉट का मतलब होता है रखना या रहना, रखना या रहना। उनके पास एक ऐसा टैलेंट दफन है उनके अंदर जो कि राइटिंग का है, लेकिन अब वो यूजलेस हो चुका है। तो उसी के बारे में बोलते हैं कि राइटिंग का टैलेंट भी उनके अंदर दफन है, लेकिन आईसाइट ना होने के कारण वो, वो भी उनका टैलेंट खो गया है। आगे चलते हैं।
And wonder that this talent means for him now as without eyesight he can not use it. और वही बात हुआ ना कि बिना आईसाइट के उसको यूज़ भी नहीं कर सकते, मतलब बेकार ही हो गया वो टैलेंट उनके लिए। अब सेकेंड स्टैंजा पर चलते हैं। Second stanza, in this line the lament of poet turns into desire and wonder. आगे की लाइन में जो पोएट है मूव करते हैं, मतलब आगे बढ़ते हैं डिजायर और वंडर की तरफ। He says that he desire to serve his maker but because of this blindness he can not do so. वो बोलते हैं कि वो अपने आप को अपने मेकर, मेकर यानी अपने गॉड को सर्व करना चाहते हैं, अपने आप को, अपने आप को सर्व करना चाहते हैं अपने मेकर के पास, लेकिन अपने Blindness की वजह से वो, वो भी नहीं कर सकते हैं। वो ब्लाइंड हो चुके हैं, उनका आईसाइट खो चुका है, तब वो ऐसा काम नहीं कर सकते कि वो अपने आप को सर्व कर दे गॉड को। He wonder if God still want to serve him in spite of the fact that his sight is gone. The poet say that this foolish thought often hurts, hurts me, him. और उनको लगता है, जो पोएट हैं उनको लगता है कि भगवान जो है ऐसे लोगों से भी काम कराते हैं जो कि जिनका आँख नहीं है, जिनकी रोशनी नहीं है, उन लोगों से भी गॉड काम कराना चाहते हैं, ऐसा पोएट को लगता है, लेकिन वास्तविक में ऐसा कुछ भी नहीं है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। उनका जो फुलिश थॉट था, बेवकूफ़ भरा थॉट, वो मतलब हर्ट करता है गॉड को। स्टेंजा थ्री में हम लोग देखते हैं। In this line the poet say that when such foolish thought come into his mind, the patient at once comes to reply that the work of man does not please God, but the who best bear his mind yoke, that is the one who remains patient and content with that with what he has is most liked by him. आगे जो है पोएट बोलते हैं कि जो पोएट के मन में जो भी बेवकूफ़ भरा जो, जो भी थॉट आ रहे थे, वो सब्र जो होता है, पेशेंस, उसको रोक देता है। वो मतलब बेवकूफ़ भरा थॉट को पेशेंस, सब्र, उस बड़बड़ाने को रोक देता है। जो भी उनके मन में फुलिश थॉट थे वो सभी चीज़ों को कौन रोक देता है, तो पेशेंट, पेशेंस यानी सब्र उसको रोक देता है और रिप्लाई देता है कि गॉड को किसी की मेहनत या गिफ्ट की ज़रूरत नहीं होती है, बल्कि अगर कोई मन से, कोई मन से काम करे या फिर उनके पास कितना भी बर्डन हो, उनके कंधे पर कितना भी बोझ हो, लेकिन वो अपना काम कंटिन्यू रखें, मतलब रेगुलरली अपना काम करते रहे, मतलब योग मतलब होता है बर्डन, अगर बर्डन के साथ कोई अपना काम कंटिन्यू रख रहा है तो वही आगे बढ़ता है और, और वही अपने वर्क में बेस्ट रहता है और आगे वही बढ़ता है। ये रिप्लाई देता है कौन, पोएट को उनका thought. God has a huge kingdom and there are thousand of angels who remains in motion to carry God's order. आगे बोलते हैं पोएट कि गॉड का किंगडम यानी राज्य बहुत बड़ा किंगडम है और वहाँ पे बहुत सारे थाउजेंड्स एंजल्स जो होते हैं वो काम करते हैं और गॉड के ऑर्डर को फॉलो करते हैं। दे नेवर टेक रेस्ट, और वो कभी भी रेस्ट नहीं लेते। The poet compares them with those who have the Talent and use it to serve God. और वही बोलते हैं कि जो पोएट हैं बोलते हैं कि गॉड का किंगडम बहुत बड़ा है और वहाँ पे थाउजेंड्स जो लोग होते हैं वहाँ पे काम करते हैं और कोई भी उनके मतलब बात को अनफॉलो नहीं करता, सभी उनको बात को फॉलो करते हैं। अब हम कपलेट के ऊपर बढ़ते हैं। Couplet. On the other hand there are some there angels also who serve him just by standing and waiting before God. आगे जो है, आगे की लाइन में जो पोएट है वो बोलते हैं कि वे लोग जो कि काम नहीं करते हैं, जो राज्य में तो गॉड के राज्य में सभी लोग काम करते हैं, लेकिन जो लोग को काम नहीं मिला होता है, जो खड़े रहते हैं, वो भी अपना बारी का इंतजार करते हैं कि अब हमारा बारी आएगा तब हम अपना काम को कंप्लीट करेंगे, पूरा करेंगे, ऐसे करके वो भी खड़े रहते हैं। According to him, their service is equally valuable to God as that of the first category of angels. The poet compares himself with the latter angels who just keep patience. Thus, in the end, the poet is quite satisfied as he is also serving God just by keeping patience. और जो गॉड है उनके किंगडम में हर कोई काम करता है पेशेंस के साथ, और सब कोई मतलब अपने आप को सर्व करने के प्रति बेताब रहते हैं। तो यहीं पे जो poem हुआ खत्म हुआ दोस्तों। I hope you video like this. Thank you for video watching. और अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो इसका telegram channel पर इसका मिल जाएगा, तो वहाँ से आप ले सकते हैं, और जिसका लिंक मेरे चैनल के अबाउट में है या फिर इस वीडियो के लिंक में डिस्क्रिप्शन में दिया होगा। Thank you.